गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं राम बाबू dj sir classes के मंच पे आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों फटाफट आइए और जुड़िए और टाइम बर्बाद नहीं करके हम सीधे टॉपिक के बारे में बात करते हैं। Reasoning गुरु राम बाबू मैं आपके सामने डाइस क्लास लेके आया हूँ। डाइस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अपने आप में एक रास्ता लेके आता है सिलेक्शन के लिए। सिलेक्शन सिलेक्शन पाना है अपने को तो सिलेक्शन के लिए आपको निश्चित रूप से हर एक टॉपिक को बारीकी से पढ़ना होगा और पढ़ना भी पड़ेगा निश्चित रूप से। जब आप उसको अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे तो दोस्तों मैं ये बता रहा हूँ कि डाइस एक ऐसा टॉपिक है जिसके अंदर आपको ज़्यादा हार्ड वर्क करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप बहुत इजी, बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ज़्यादा अपने दिमाग पे लोड नहीं देके उसको जैसा दिखाई देगा उसी तरह का डाइस है और उस प्रकार को उसको आगे बढ़ाते हुए उसको हम देखेंगे कि वो हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। डाइस एग्जाम के अंदर bank, SSC, railway, other competition किसी में भी reasoning में अपने आप में एक वैल्यूड है, अपना एक वैल्यू रखता है। इसलिए आपको ये बताता हूँ मैं कि इसको एक हल्के में भी नहीं ले सकते हैं, क्योंकि हमें कई बार एग्जाम में क्या होता है, आधा मार्क्स, एक मार्क्स उनकी वजह से बच्चे फेल हो जाते हैं। तो दोस्तों अगर हमारा ये डाइस हमें दो मार्क्स भी दिलाता है, तीन मार्क्स भी दिलाता है, तो हमारी असफलता सफलता में तुरंत बदलने वाली होती है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि डाइस अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में हम जल्दी से जल्दी जानने की कोशिश करेंगे। तो फटाफट दोस्तों, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में भेजिए, अपने दोस्तों को बताइए और इससे जुड़िए। यहाँ से आपको कंप्लीट स्टडी मिलेगी और यहाँ ऐप्स पे, dj sir classes apps पे मेरे क्वेश्चन, एमसीक्यू क्वेश्चन रखे हुए हैं। कुछ तो हम पढ़ते हैं क्वेश्चन, ज़्यादा अपने पास पर्याप्त टाइम नहीं होने की वजह से हम कम ही क्वेश्चन कर पाते हैं दोस्तों। लेकिन अगर आप ऐप्स पे जाएंगे, सब्सक्राइब करेंगे और वहाँ पे जानेंगे तो मेरे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको पढ़ने को मिलेंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे, कंसेप्ट मिलेंगे। और इसके अलावा मैं भी कोशिश करता हूँ दोस्तों कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे मटेरियल मिले, प्रोवाइड करवाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों अब आइए हमारे टॉपिक डाइस पासा के ऊपर आइए। तो मैं इसके कंसेप्ट बताना चाहता हूँ, पासा क्या होता है। पासा सबसे पहले तो बात करते हैं कि पासा कब बनता है। पासा।
पासा, ये पासा, पासा इसको बोलते हैं डाइस, आई सी ई डाइस। पासा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अपने आप में एक वैल्यूड है, इसलिए इसको हम लाइटली भी नहीं ले सकते। पासा किसे कहते हैं? सबसे पहले इसको जानने के लिए हमें ये जानना चाहिए कि एक होता है क्यूब और एक होता है क्यूबॉइड। क्यूब और क्यूबॉइड, इसको बोलते हैं हिंदी में घन और इसको बोलते हैं घनाभ। घन और घनाभ, आपने नाम सुना होगा दोस्तों, घन क्या होता है और घनाभ क्या होता है। घन और घनाभ के बारे में जानकारी होगी। सबसे पहले इनकी जो स्ट्रक्चर है वो भी हमें याद होना चाहिए कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। इसका स्ट्रक्चर ऐसा बना होता है, ये देखेंगे हम। ऐसे बनाना भी आना चाहिए, बनाना भी सीख सकते हैं आप। कई सारे क्वेश्चन हम खुद ही सेल्फ सोल्व करते हैं तो उस समय हमें डाइस बना के भी देखना पड़ता है। ये ऐसा होता है घन और घनाभ होता है वो ऐसा होता है, घन और घनाभ। ये घन है और ये घनाभ है। अब आपको ऐसे ही पता लग गया कि घन और घनाभ में क्या डिफरेंस हो गया। देखो आपको यहाँ पे देख के आपको इसकी जो फिगर है उस फिगर को देख के पता लगा सकते हैं आप कि दोनों के अंदर क्या डिफरेंस। इसमें यह है कि ये जो होता है घन होता है, इसमें एक दो तीन चार, तीन तो हमें दिखाई दे रहे हैं, तीन दिखाई नहीं दे रहे इसके पीछे वाले, तो कुल मिला के इसके अंदर फलक होते हैं यानी छह फेस होते हैं। इसमें छह फेस होते हैं और सभी फेस क्या होते हैं, सभी फेस यानी कि फलक होते हैं वो समान होते हैं। छह फलक होते हैं वो छह ही फलक क्या होते हैं, समान होते हैं। और इसके अंदर फलक तो छह होते हैं लेकिन फलक छह हैं लेकिन सभी फलक समान नहीं होते हैं। इसमें क्या होते हैं, आमने सामने के जो फलक होते हैं वो बराबर होते हैं। आमने सामने के फलक, आमने सामने के जो फलक होते हैं वो क्या होते हैं, बराबर होते हैं। जैसे ये एक हमारा बॉक्स ले लेते हैं, बड़ा सा बॉक्स है या हमारा रूम है, तो उस रूम को देख लीजिए, ये वाला जो फेस है इस वाले फेस के इक्वल होगा, ऊपर वाला नीचे वाले छत के इक्वल होगा और सामने वाला पीछे वाले फ्लैग के, फ्लैग ही मान लेते हैं इसको फेस है, तो उसके इक्वल होता है। तो आमने सामने के जो फ्लैग होते हैं वो एक दूसरे के इक्वल होते हैं, तो इनको घन बोलते हैं, इनको घनाभ बोलते हैं। अंडरस्टैंड? घन एंड घनाभ। तो पासा किसे कहते हैं दोस्तों? ये तो घन और घनाभ है, तो घन और घनाभ अलग चीज होती है और पासा अलग होता है। पासा अलग होता है कैसे? देखो आप इसकी डेफिनेशन अगर हम बनाएं तो कैसे होता है? डाइस किसे कहते हैं? घन और घनाभ, घन हो या फिर घनाभ हो पर कोई अंक अंकित होता है, कोई अंक अंकित होता है तो इसे डाइस कहते हैं, इसे डाइस कहते हैं। डाइस घन और घनाभ पर कोई अंक अंकित है तो इसे डाइस कहते हैं। समझ में आ रहा दोस्तों आपको जो मैं बोल रहा हूं? डाइस किसे कहते हैं? ये तो क्या है, घन है और ये घनाभ है। अगर इसके ऊपर कोई नंबर्स लिख दिए जाए वन टू थ्री फोर या ए बी सी डी कुछ, तो फिर इसको क्या बोलेंगे हम? ये डाइस हो जाएगा। उस समय इसे क्या बोलेंगे? डाइस बोलते हैं। डाइस दो प्रकार के होते हैं। डाइस को अगर हम देखेंगे, डाइस कितने प्रकार के होते हैं, स्टार्ट करते हैं। डाइस दो प्रकार के होते हैं। डाइस है ये दो प्रकार के हैं। अभी बोला था एक क्यूब है, तो ऐसे लिख सकते हैं अगर आप समझ में नहीं आता है आपको तो एक क्यूबॉइड है, और इसमें जो क्यूब वाला है ये हम ज़्यादा यूज में लेंगे। एक होता है जनरली नॉर्मल डाइस और एक होता है स्टैंडर्ड डाइस। स्टैंडर्ड डाइस और एक होता है नॉर्मल डाइस कह सकते हैं इसको, हिंदी में बोलते हैं इसको मानक पासा और इसे बोलते हैं सामान्य पासा।
एक होता है मानक पासा और दूसरा होता है सामान्य पासा। ये क्या है, डाइस के बारे में बात कर रहे हैं, डाइस चल रहे हैं। स्टैंडर्ड पासा क्या होता है और नॉर्मल पासा क्या होता है। अब इसमें देखिए, स्टैंडर्ड पासा तो ये होता है कि किसी भी दो फेस होती है, दो फेस का सम सेवन होता है, दो फेस होती है, दो फेस पड़ोसी फेस। अब इसमें आपको एक बार फिर मैं एक बताने की कोशिश करता हूँ कि दो फेस होती है पड़ोस वाली, उनका अगर सम सात हो जाता है तो मान, मानक डाइस होता है, अदरवाइज अगर सेवन नहीं होता है तो वो कौन सा है, नॉर्मल डाइस होता है। अंडरस्टैंड? अब हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो नॉर्मल डाइस की बात करेंगे। नॉर्मल डाइस, नॉर्मल डाइस में नॉर्मल डाइस की बात करते हैं तो नॉर्मल डाइस में दोस्तों ये नॉर्मल डाइस बना देता हूं मैं, ये वाला नॉर्मल डाइस है हमारा। अब इसमें देख के पता लगाते हैं, अगर इसमें नंबर डले हुए हैं वन थ्री के नंबर डले हुए हैं वन टू थ्री, तो इस पे नंबर डले हुए हैं इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम, डाइस। इस पे नंबर डले हुए हैं इसलिए इसे क्या बोलेंगे हम, डाइस बोलेंगे दोस्तों। और अगर नंबर नहीं डले होते तो इसको क्या बोलते हैं हम, क्यूब बोलते हैं। तो इस पे नंबर डले हुए हैं इसलिए इसको डाइस बोलेंगे। अब सामान्य डाइस में क्या होता है, इसमें देखिए एक दो तीन चार पाँच छः तक अंक अंकित होते हैं, अंक अंकित होते, एक से लगा के छह तक अंक इस पे अंकित होते हैं, ठीक है। अब जो हमें दिखाई दे रही है ये वाली, ये वाली फेस, ये वाली फेस, ये वाली फेस, इसमें क्या होता है, तीन फेस, फेस मतलब वही भुजाओं को फेस बोलते हैं, इसकी फलक को फेस बोलते हैं। तीन फेस पड़ोसी, पड़ोसी होती है और जो दिखाई नहीं देती, और जो दिखाई नहीं देती वो विपरीत फलक होती है। जो दिखाई नहीं देती है वो कौन सी फलक होती है दोस्तों? विपरीत फलक होती है। एक दो तीन, ये आपस में तीनों पड़ोसी है, बट इसके अलावा में चार पांच छह जो दिखाई नहीं दे रहे हैं वो इनके विपरीत फलक है। अंडरस्टैंड? जो हमें दिखाई दे रहे हैं वो कोई भी एक दूसरे का विपरीत फलक नहीं है। ये इसका विपरीत फलक नहीं है, ये इसका विपरीत फलक नहीं है, ये दोस्तों सारे एक दूसरे के पड़ोसी है। ये सब एक दूसरे के क्या है? पड़ोसी है। इनमें कोई भी विपरीत फलक नहीं है। जो हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं, जो हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं दोस्तों, वो क्या है? अपोजिट फलक है। अंडरस्टैंड? अब इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सामान्य पासा में, सामान्य पासा में कोई भी तो विपरीत फलक का योग, कोई भी दो विपरीत फलक का योग सात होता है। कोई भी दो विपरीत फलक को हम देखेंगे तो उनका जो योग है वो कितना होता है? सात होता है। और हमें याद होना चाहिए, क्योंकि मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूं दोस्तों कि डाइस के अंदर हमें हमेशा विपरीत फलक ही पूछे जाते हैं। दोस्तों डाइस के अंदर हमें हमेशा विपरीत फलक ही पूछे जाते हैं। यार दोस्तों ऐसी कोई खास बात नहीं होती है कंपटीशन में कि कंपटीशन में को आप इतना लेंदी लोगे, इतना दिमाग खपाओगे, नहीं। उसकी स्टडी करने का एक तरीका होता है। स्टडी कैसे करेंगे हम? तो स्टडी करने का तरीका होता है, एक तो फ्रेश दिमाग रखिए, दिमाग पे कोई लोड नहीं होना चाहिए। जो क्वेश्चन हमारे सामने है उस क्वेश्चन को उसके कंसेप्ट समझ में आना चाहिए, अब ये बेसिक मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, एडवांस इसको जो बोल सकते हैं मैं एडवांस है, अगर आपको ये थ्योरेटिकल चीजें समझ में नहीं आती है तो आप उसको कैसे टैकल करेंगे, तो हैंडल कर ही नहीं पाएंगे। इसलिए सबसे पहले मेरे जो ये लिखे हुए जो एडवांस चीजें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, बेसिक चीजें, इन बेसिक चीजों को आप अच्छे से समझिए। फिर मैं आपको कंसेप्ट बताऊंगा इसके कि इसके किस प्रकार के कंसेप्ट है, हमें क्या करना चाहिए, किस प्रकार से कंसेप्ट को सोल्व करेंगे, और फिर हम पढ़ाएंगे एमसीक्यू क्वेश्चन। तो आपको इतनी चीजें मिल रही है, एक आपको एडवांस थ्योरी मिल रही है दोस्तों, दूसरी बात है आपको कंसेप्ट मिल रहे हैं, तीसरी चीज है आपको एमसीक्यू क्वेश्चंस मिल रहे हैं, तो बचा क्या? फिर तो आप पूरी बुक सॉल्व कर सकते हो, कोई सी भी बुक्स हो, कोई सी भी कंपनियों की, तरह तरह की कंपनियों की तरह तरह बुक्स हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आपके ये सारे क्लियर हैं तो दुनिया की कोई सी भी बुक्स आप सोल्व कर सकते हो। मेरा मानना तो ये है और आपका मानना भी यही होना चाहिए। नहीं है, इसका सोल्यूशन यही है कि आप अच्छे से पढ़िए, स्टडी अच्छे से कीजिए। जो बता रहा हूँ नॉर्मली आपको पता भी होगा ये सारी चीज़ें, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि मैं कुछ बताऊँ आपको, इस तरह से समझाऊँ ताकि आपके अच्छे से समझ में आ जाए और आप इसको अच्छे से कर सके। तो दोस्तों यहाँ तक है, मेरा कहने का मतलब ये है, कोई भी दो विपरीत फलक होते हैं उनका सम कितना होता है? कोई भी दो विपरीत फलक का सम सात होता है। अंडरस्टैंड? कितने होते हैं? सात होता है। चलो और बढ़ते हैं, इसमें कुछ बात करते हैं आगे। जैसे हमारा अभी डाइस बना हुआ था, यहाँ पे मैं डाइस बनाता हूँ एक छोटा सा, एक बार फिर समझाने के लिए आप समझ, ये डाइस है, थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, बात नहीं। ये डाइस, ये डाइस बनाया मैंने दोस्तों। इस डाइस में लिखा हुआ है <clears throat> वन टू थ्री, तीन लिखे हुए हैं। तो हमेशा हमें इसके अपोजिट डाइस, अपोजिट फेस के बारे में ही पूछा जाता है। तो जैसे मान लो एक है तो एक का अपोजिट फेस क्या होगा? क्या होगा? One plus six, one plus six बराबर सेवन। तो एक का अपोजिट फेस क्या हुआ? अब यहाँ पे देखिए आप, एक का अपोजिट फेस कितना हो गया? छः। क्योंकि मैंने बताया था आपको कि कोई भी दो विपरीत फलक का सम कितना होता है? सेवन होता है। तो इन इसको एक, एक का अपोजिट छः है, तभी तो पता लग चला हमें कि एक और छः कितने होते हैं? सात होते हैं। तो एक का अपोजिट फलक छः है और छः का अपोजिट एक दूसरे के अपोजिट, अपोजिट का मतलब क्या है? ये इसका विपरीत है तो ये इसका विपरीत हो गया, एक दूसरे के अपोजिट फेस है। इस तरह से यहाँ पे दो लिखा हुआ है, दो का अपोजिट फेस क्या होगा? तो इसमें क्या जोड़े दोस्तों?
कि सात हो जाए, तो यहाँ पे इसका अपोजिट क्या हो गया, पाँच हो गया, क्योंकि हम देख लो यहाँ पे two plus five equal to कितने होते हैं, सेवन होते हैं। तो अपोजिट फेस निकल रहा है, हमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत भी नहीं है। एक का अपोजिट छः है, क्योंकि कोई भी दो फेस होती है, अपोजिट फेस की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, कि कोई भी दो अपोजिट फेस होते हैं उन दोनों का सम कितना होता है, सेवन होता है। यहाँ पे दो का अपोजिट कितना हो गया, फाइव हो गया, ठीक है। और तीन, तीन का अपोजिट कितना होगा, तीन का अपोजिट चार हुआ, चार और तीन कितने होते हैं, सात होते हैं, तो जोड़ते हैं तो कितना होता है, सात होता है। हमारा योग यानी अगर दो फेस का सम, दो अपोजिट फेस का सम सात होता है, हंड्रेड परसेंट यही रहेगा आपका, सात ही रहेगा। कैसे भी पढ़ो डाइस को, सेवन ही होता है इसका, इसलिए आपको ज़्यादा टेंशन करने का जरूरत नहीं है। सामान्य भाषा में अपोजिट फेस ही पूछा जाता है। ये डाइस है ये जो हमें दिखाई दे रही है ये एक दूसरे की अपोजिट नहीं है। जो दिखाई देते हैं फेस वो कभी अपोजिट नहीं होते हैं दोस्तों। तो ये सभी क्या है, एक दूसरे के पड़ोसी है और अपोजिट इनके पीछे होता है जो दिखाई नहीं दे रहा है। जैसे एक दो तीन लिखा हुआ है तो क्या इसमें चार पाँच छः हमें दिखाई दे रहा है क्या दोस्तों? नहीं दिखाई दे रहा है। तो अपने आप ही पता लग जाता है कि मैं सामने खड़ा हूँ, ये मैं, और ये मेरा पड़ोसी है, इधर वाला मेरा पड़ोसी है, इधर वाला मेरा पड़ोसी है, तो क्या ये अपोजिट हो सकता है क्या? ये अपोजिट थोड़ी है, ये तो मेरे पड़ोसी है। तो इस प्रकार से भी ये पड़ोसी है, लेकिन मेरा अपोजिट, मेरा मुंह आपकी तरफ है, तो मेरे पीछे की बैक साइड मेरा अपोजिट है जो दिखाई नहीं दे रहा है। ये जो पीठ है दिखाई नहीं दे रही है, ये जो आपको सामने से दिखाई दे रहा है ये सामने का फेस हुआ, और जो दिखाई नहीं दे रहा है ये वाला पीठ वाला भाग, ये वाला क्या है, ये हमारा अपोजिट साइड हुआ। तो इन दोनों साइड्स का सम कितना होता है, सात होता है। आपको समझ में आया होगा। और अब हम शुरू करते हैं डाइस की सबसे इम्पोर्टेंट चीज, वो है इसके कंसेप्ट। के कंसेप्ट देखिए आप, का फर्स्ट कंसेप्ट है, इसमें ये होता है जब एक डाइस दिया गया हो, जब एक डाइस दिया हो, सिर्फ एक ही डाइस दिया गया हो, और दोस्तों एक डाइस हो, दो हो, तीन हो, चार हो, कोई भी हो, लेकिन इसमें पूछा क्या जाता है, अपोजिट फलक के बारे में ही बात करते हैं। दूसरा कंसेप्ट है, सेकंड कंसेप्ट आएगा इसका, जब दो डाइस दिए गए हो, कंसेप्ट तीन, जब दो या दो से अधिक डाइस दिए गए हो। ये तीन कंसेप्ट तो ये है, जब आपको दो एक डाइस दिया गया हो, दो डाइस दिए गए हो, दो के बाद तीन भी दे सकता है, चार भी दे सकता है, पाँच छः कितने भी डाइस दे सकता है। तो ये तीसरे कंसेप्ट में ही आते हैं जिसमें दो या दो से ज़्यादा कितने भी हो सकते हैं दोस्तों, वो डाइस दिए गए हो तो अपोजिट फेस कैसे निकालना है। इसके बाद अगला कंसेप्ट है, इसके अंदर हम कैलकुलेट करते हैं, वो है इस कंसेप्ट में आपको पूछा जाता है कंसेप्ट नंबर चार, इसके अंदर आपको पूछा जाता है ओपन डाइस के बारे में। ओपन डाइस, ओपन डाइस दिया रहता है, ओपन डाइस खुला हुआ डाइस जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, खुला डाइस का पासा या खुला डाइस कह सकते हैं अपने। तो जो ओपन डाइस होता है इसके बारे में, इस ओपन डाइस को क्या करना रहता है, जो ओपन है वो क्लोज करना होता है हमें, क्लोज क्या करना रहता है उसको क्लोज करके, या फिर उस अपोजिट फ्लक, यानी दोस्तों कुछ भी हो लेकिन आपको अपोजिट फ्लक जरूर बताना होता है, कुछ भी हो लेकिन इसके अंदर अपोजिट फेस के बारे में आपसे पूछा जाता है कि इसका अपोजिट फेस क्या है। इस प्रकार से एक ओपन डाइस होता है, उस ओपन डाइस को जब हम वापस उसको बंद किया जाता है तो उसको बंद करने के बाद की जो स्थिति बनी होती है, उसकी जो सिचुएशन बनी हुई है, उस स्थिति से हमें पता करना होता है कि इसका अपोजिट डाइस, अपोजिट फेस कौन सा होगा। अपोजिट फेस के बारे में इस प्रकार से हमें, तो कहने का मतलब ये है कि डाइस के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है वो होता है उसका अपोजिट फेस कैलकुलेट करने वाला। तो वो आप कर सकते हैं, बहुत इजी, कोई टेंशन नहीं, आराम से आप अपोजिट फेस कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये हुए हमारे कंसेप्ट। इन चीज़ों के बारे में ध्यान दीजिए और कुछ भी नहीं आता है इसके अंदर, इन चीज़ों के बारे में इम्पोर्टेंसी होती है, यही चीज़ें पूछी जाती है, इन्हीं के बारे में सब कुछ आता है।
ठीक है दोस्तों, अब जैसे हम पढ़ते हैं इसको आगे थोड़ा सा वो रहे, इसको समझा देता हूँ मैं एक बार और आपको कि जैसे हमारे पास एक डाइस दिया गया हो तो हम कैसे अपोजिट फलक कैलकुलेट करेंगे, दो डाइस दिए गए हो तो कैसे उसको अपोजिट फलक कैलकुलेट करेंगे। ये हमारे कंसेप्ट थे, इन कंसेप्ट के आधार पे हम क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक हमारा स्क्रीन पर आया हुआ है, क्वेश्चन लिखा हुआ है। दोस्तों पढ़ो क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, इसी से हम सोल्व करेंगे। अलग कंसेप्ट मैंने बता ही दिया आपको कि कंसेप्ट में क्या क्या पूछा जाएगा, उसी के आधार पर उन्हीं कंसेप्टों पे आधारित क्वेश्चन है, उन क्वेश्चंस को हम सोल्व। तो दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई प्रॉब्लम होगी। तो दोस्तों अगर फटाफट अगर आपको मेरा चैनल समझ में आता है, मेरे जो पढ़ाने का तरीका आपको अगर समझ में आता है, मेरे जो एडवांस पढ़ाने को आप अच्छे से समझ अपने दोस्त वो भी चैनल को dj sir classes सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ें। तो और मुझे कमेंट भी करें, मुझे बताएं कि जो आपको समझ में नहीं आता है, वो कुछ पूछना चाहते हैं तो आप ऐप्स पर जाइए और वहाँ से मेरा नंबर लीजिए और वहाँ से जो कांटेक्ट करके भी आप पूछ सकते हैं दोस्तों। और कमेंट कीजिए जो समझ में नहीं आता है तो, और मैं बेहतरीन बताने की कोशिश करूँगा, अच्छी से अच्छी चीज़ें लेके आऊँगा और भी बेहतरीन आपके लिए। और आप हमें बताएंगे तभी तो हमें समझ में आएगा कि हमारे इसके अंदर आपको और क्या चाहिए, इसमें वैसी चीज़ें हम इसके अंदर और अच्छा करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों अपने क्वेश्चन आ जाइए। दिए गए गन में तीन के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा? दोस्तों अभी हाल हमने पूछ एक कंसेप्ट पढ़ा था, कंसेप्ट में मैंने बताया था कि जब एक डाइस दिया हो, जब एक डाइस दिया हो, ये कंसेप्ट पढ़ा था हमने। जब एक डाइस दिया गया हो तो दोस्तों हमारे पास एक ही डाइस है और इसके अंदर पूछा क्या उसने, विपरीत फलक की पूछा। तो मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर सिर्फ आपको अपोजिट फलक के बारे में ही बात की जाती है और वही पूछा जाएगा। तो दोस्तों अपोजिट फलक के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए कि तीन का अपोजिट पूछा उसने, तो तीन का अपोजिट ये तो सब पड़ोसी है, ये इसका पड़ोसी है, ये इसका पड़ोसी है, ये इसका पड़ोसी है। दोस्तों जो आपको दिखाई दे रहा है इनमें से तो एक भी नहीं है जो इसका अपोजिट हो सकता है। पहली बात तो ये है, ये याद रखें, जो हमें स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है डाइस में जो नंबर्स लिखे हुए हैं, ये नंबर्स एक भी एक दूसरे का अपोजिट नंबर्स नहीं है। क्यों? क्योंकि ये सारे पड़ोसी है और पड़ोसी कभी अपोजिट नहीं होता है।
हाँ, ऐसे सामान्य जीवन में देखा जाए तो अपोजिट हो सकते हैं, बट के अंदर तो अपोजिट नहीं होगा, 101% अपोजिट। अब तीन का अपोजिट पूछा उसने, तो तीन का अपोजिट अब हम जानते हैं तीन का अपोजिट कैसे निकालेंगे। मैंने बोला था आपको कोई भी दो विपरीत फलक का योग सात होता है, तो तीन का अपोजिट क्या हो गया, तीन का अपोजिट देखिए आप, तीन का अपोजिट कितना हो गया, चार हो गया। तीन का अपोजिट चार कैसे हो गया, क्योंकि कोई भी दो विपरीत फलक होती है का योग कितना होना चाहिए, सात होना चाहिए। का योग का योग कितना होना चाहिए, सात होना चाहिए। तो तीन का विपरीत फलक पूछा तो तीन का अपोजिट कौन हो गया, चार हुआ। तो तीन की विपरीत फलक कौन सी हुई, चार। तो हमारा ऑप्शन सही है, चार। दोस्तों समझ में आया ना, तीन का अपोजिट पूछा तो तीन का अपोजिट चार कैसे हुआ, मैंने बताया था कि कोई भी जब एक डाइस दिया गया हो तो दो विपरीत फलक का योग सात होता है। यहाँ पे दो विपरीत फलक हमें जो दिखाई नहीं दे रही है तीन की विपरीत, वो कौन सी है, चार है, क्योंकि तीन और चार का योग कितना हो गया, सात हो गया। अंडरस्टैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसका दोस्तों, अगला क्वेश्चन इसके आ गया, कंसेप्ट नंबर दो आ गया इसके अंदर। कंसेप्ट नंबर दो, कंसेप्ट नंबर दो आ गए हमारे, सेकंड कंसेप्ट आ गया है, जब दो डाइस दिए गए हो। देखो दोस्तों कंसेप्ट आ गया हमारा दो में लिखा हुआ है, जब आपके पास दो डाइस दिए गए हो उस समय आपको अपोजिट फेस कैलकुलेट करना है इसमें। तो सबसे पहले ये देखिए कि इसमें पूछा क्या, पूछा तीन का विपरीत क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले आप क्या करेंगे कि ये तीन के बारे में बात कर रहे हैं तो हम तीन को पकड़ लेते हैं। सबसे पहले तीन के बारे में बात चल रही है तो हमने सबसे पहले तीन को पकड़ा और अब हमारे पास कौन बचा, दो और पाँच। यहाँ लिख लेते हैं हम तीन का अपोजिट कितना होगा, अभी यही पता लगाएंगे। तो यहाँ पे तीन है, तीन, अब हमारे पास एक्स्ट्रा कौन बचे, दो और पाँच एक्स्ट्रा बचे। तो इसका कॉमन है क्या, इधर दो और पाँच, इधर दो पाँच है, तो इधर भी क्या बच रहे हैं हमारे पास, दो पाँच। तो बचे कौन हमारे पास अब, चार। तो तीन का अपोजिट कितना हो गया, चार। समझ में आया दोस्तों, तीन का अपोजिट चार कैसे हुआ, हमारा आंसर कितना हो गया, चार। समझ में आ रहा होगा, मुझे लगता है आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी।
ने बोला तीन का अपोजिट क्या है, तो हमने सबसे पहले तीन का अपोजिट निकालने के लिए तीन को डिनोट किया और उसके बाद हमारे पास कितने बचे, दो और पाँच। तो अब न्यू देखना है आपने कि इस डाइस में दो और पाँच एक नहीं है, अगर है इस कॉमन कॉमन के अलावा जो भी बचता है वही अपोजिट है। तो कैंसिल करा हमने तो तीन का अपोजिट कौन बच गया हमारे पास, चार बच गया। समझ में आ गया? तो आंसर क्या हुआ हमारा, चार आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, दो के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा। दो के विपरीत कहने का मतलब कोई सा अंक हो या मत हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बट आपको ये याद होना चाहिए कि आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है विपरीत फलक। और विपरीत फलक निकालने का तरीका मैंने आपको बता रखा है कि विपरीत फलक कैसे निकालते हैं। दो के अपोजिट पूछा, दो का विपरीत फलक पूछा, तो दो का विपरीत फलक आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे। सबसे पहले दो का अपोजिट पूछा, मैं इसको डिनोट कर देता हूँ। अब हमारे पास कौन बचा है, हमारे पास बचा है तीन और पाँच। क्या इधर है क्या तीन और पाँच? ये इधर भी तीन और पाँच लिखे हुए हैं। तो अब कौन बचा इधर, एक बचा। तो दो का अपोजिट कौन हो गया, एक हो गया। दोस्तों अब कई बार तुम्हारे दिमाग में ख्याल आ रहा होगा कि इन दोनों का योग तो सर हमारे पास सात हो ही नहीं रहा। तो दोस्तों मैंने आपको ये बताया था कि दो विपरीत फलक का योग सात कब माना जाएगा, जब एक ही डाइस की बात चल रही हो, एक ही डाइस के अंदर दो अपोजिट फलक होते हैं का योग सात होना चाहिए। यहाँ पे हमारे पास कितने डाइस है, दो है, तो इनका योग कितना भी हो इससे फर्क नहीं पड़ेगा हमारे को। हमें ये देखना है इसके अंदर कि इसका अपोजिट कौन सा है। तो जो कॉमन फेस होते हैं उन कॉमन फेस के अलावा जो बचते हैं वो एक दूसरे के क्या होते हैं, अपोजिट होते हैं। अंडरस्टैंड? समझ में आ रहा है दोस्तों? आ रहा ना समझ में? कुछ पूछना है आपको? क्या नहीं आ रहा है इसका? एक बार फिर देखते हैं, एक बार फिर बताओ। तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे लिखा हुआ है ये दो डाइस दिए हुए हैं। उसने पूछा कि दो का अपोजिट क्या है, तो सबसे पहले अपने दो को डिनोट किया। अब हमारे पास दो के अलावा कौन बचे हैं, तीन पाँच, तीन पाँच बचे हैं। तो इस तीन पाँच को देखते हैं कि क्या इसमें भी तीन पाँच है, क्या दूसरे वाले डाइस को जिसको यूज़ नहीं किया हमने अभी, इसका अपोजिट इसी में देखना हमें। तो इसमें तीन पाँच है तो इसमें तीन पाँच है, तो ये तीन पाँच से तीन पाँच मान लो हमने कैंसिल कर दिया, तो बचा कौन, यानी कॉमन है ये दोनों। कैंसिल करने का मतलब है तो तरीका बोलने का कि इसको कैंसिल कर दिया, बट इसमें देखो कि दो का अपोजिट अब जो बचा वही अपोजिट है, तो आंसर क्या हो गया हमारा, एक है। आ गया ना समझ में अब तो अच्छे से?
हाँ ठीक है, ठीक, चलो देखते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन निकालते हैं। ये लिखा हुआ है जब नीचे दो बिंदु, इसमें लिखा हुआ है जब नीचे दो बिंदु हो तो ऊपर कितने बिंदु होंगे। तो दोस्तों वही बात आ गई है, एक हमारे पास जो पासा है उसमें कह दिया कि नीचे दो बिंदु है तो ऊपर कितने बिंदु होंगे ये बताओ। तो नीचे वाले का अपोजिट ऊपर होता है, ऊपर वाले का अपोजिट नीचे होता है। तो पूछा क्या उसने, कहने का मतलब वही है कि इसने वही पूछा है अपोजिट। क्या पूछा है इसने, ऑपोजिट फेस की। दोस्तों इसमें ऑपोजिट फेस ही पूछा जाता है, इसलिए आपको ज़्यादा टेंशन लेने की नहीं है। डाइस में आपको मुफ्त के नंबर मिलेंगे, खुशी खुशी मिलेंगे, पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे, मज़ा आ जाएगा आपको। इसको अच्छे से पढ़ो। देखो जब नीचे दो बिंदु हो तो ऊपर कितने बिंदु होंगे। कोई से भी दो बिंदु की बात कर रहा है, ये दो बिंदु की बात कर रहा है तो दो बिंदु कहाँ दे रखे इसमें, ये वाले दो बिंदु दे दिए उसने। इसका अपोजिट कहने का मतलब है दो बिंदु का मतलब है दो अंक लिखे हुए हैं, ये दो अंक लिखे हुए हैं तो दो अंकों का विपरीत फलक कौन सा होगा, आपको ये बताना है। ठीक है। अब दोस्तों इसमें देखो, इसमें तीन लिखा हुआ है, यहाँ पे तीन है और यहाँ पे कितने हैं, पाँच है। अब यहाँ पे तीन तो है लेकिन यहाँ कितने आ गए, छः आ गए। तो मैं यूं थोड़ी कह सकता हूँ कि तीन और ये वाले से ये वाले कैंसिल नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ तीन और यहाँ पाँच है। अगर यहाँ तीन और पाँच होते तो ही कैंसिल कर सकते हैं। अब हम कैंसिल भी नहीं कर सकते इसको, अब हम कैंसिल नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये वाला कंसेप्ट नंबर छः, कंसेप्ट नंबर पाँच या कंसेप्ट नंबर छः कह सकते हैं इसको। अगला कंसेप्ट है ये, जब आपके पास में कोई भी दो फेस कॉमन नहीं होती है, जब आपके पास कोई भी दो फेस कॉमन नहीं होती है, उस कंडीशन में आपको क्या करना है। जब आपके पास कोई भी दो डाइस के अंदर फेस कॉमन नहीं होती है, उस सिचुएशन में आपको क्या करना है। तो फिर जहाँ पे कोई कॉमन नहीं होता है वहाँ पे लेते हैं हम कॉमन डिजिट, कॉमन डिजिट लेते हैं वहाँ से। कॉमन डिजिट कौन सी है, इनमें से कॉमन डिजिट एक ही है हमारे पास, तीन। क्या है हमारे पास कॉमन डिजिट कौन सी है, तीन है।
तीन है, ये कॉमन डिजीज, और ये तो उसने पूछा है यहाँ से, और ये कॉमन डिजीज है। तो कॉमन हमें अब अपोजिट फलक कैलकुलेट करने के लिए दोस्तों हमें क्लॉकवाइज direction में जाना पड़ेगा। यहाँ से देखिए आप क्लॉकवाइज में इधर से घुमाइए क्लॉकवाइज, और जहाँ से कॉमन अंक होता है, ये जैसे तीन दोनों में कॉमन है तो वहीं से शुरू किया हमने, तो यहाँ से तीन है, तीन से शुरू किया हमने तो पहले कितने आए, छः। घड़ी की दिशा में देखेंगे, ये अनसंट नहीं चलाना इसको, ऐसे देखना घड़ी की दिशा में। फिर क्या आया, एक आया, पहले छः आए फिर एक आया, फिर तीन बराबर कितने हो गए, इधर से देखो पहले, अब इसमें चलेंगे घड़ी की दिशा में, पहले पाँच आए और फिर क्या आया, दो आया, पाँच आया फिर दो आया। समझ में आया दोस्तों? देखना आ रहा आपको कैसे देखेंगे इसको, तो कैसे देखेंगे मैं बता रहा हूँ आपको कि अगर आपके कोई भी ने पूछा था कि दो का विपरीत क्या है, तो पहले हम क्या करते थे, इन दोनों फेस का कॉमन इसमें देख के कैंसिल कर लेते थे, जो बचता वही है। लेकिन अब यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम ये हो रहा है कि यहाँ तीन है, यहाँ भी तीन है, यहाँ पाँच और यहाँ छः है, इसके जैसा नहीं मिल रहा हमें, इससे थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा। तो फिर हमने कॉमन फेस नहीं होने की वजह से क्या देखा इसमें, कॉमन क्या देखा हमने दोस्तों, हमने देखा यहाँ पे कॉमन डिजिट। तो इस पूरे दोनों डाइस में केवल तीन अंक ऐसा है जो दोनों में कॉमन है। तो जो कॉमन डिजिट होती है वहां से ही शुरू करते हैं हम घड़ी की दिशा में, तो वहां से ही हम घड़ी की दिशा में शुरू करते हैं। ये इस प्रकार से घड़ी की दिशा में हमने किया दोस्तों, तो जो इस प्रकार से चलते गए यहाँ पे हम इस प्रकार से पहुंचे, वो एक दूसरे के अपोजिट है, एक दूसरे के अपोजिट है। कैसे, छः का अपोजिट कौन हो गया दोस्तों, पाँच हो गया, एक का अपोजिट कौन हो गया, दो। तो उसने बोला था यहाँ पे दो का अपोजिट क्या होगा, तो दो का अपोजिट कौन हो गया, एक हो गया। हमारा आंसर क्या आ गया इसमें, वन। मुझे नहीं लगता दोस्तों का आपको समझ नहीं आ रहा होगा, बहुत अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन किया है इसको, सारे कंसेप्ट चलते जा रहे हैं। ये कंसेप्ट नहीं बताया था, ये भी सामने आ गया आपके, ये कंसेप्ट भी आपको समझ में आ गया होगा। फटाफट साथ में लिखा करो, अगर लिख नहीं पाते हैं तो अच्छे से इसको समझो, अच्छे से समझेंगे उसके बाद आपके पास यूट्यूब वीडियो रहेगी, आप आसानी से देख सकते हैं। सब्सक्राइब करना है आपको बस चैनल को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इसका दोस्तों, यदि दो अंक तल में स्थित है तो ऊपर कौन सा होगा, यानी कहने का मतलब है दो का अपोजिट कौन सा है। डायरेक्टली पूछा उसने दो का अपोजिट क्या है।
एक ऊपर है तो तल में पूछा उसने, दो का अपोजिट क्या है। तो अब इसमें देखिए दो का अपोजिट, ये दो है भाई साहब, यहाँ पे दो लिखे हुए हैं, इनका अपोजिट देखना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है एक चार, क्या और अदर डाइस में एक चार लिखा हुआ है क्या? लिखा हुआ है। यहाँ पे दो डिनोट करने, दो का अपोजिट पूछा तो सबसे पहले तो ऐसे डाइस को पकड़ते हैं जिसमें दो लिखा है। भाई क्वेश्चन पूछा है तो क्वेश्चन अंक, क्वेश्चन का अंक होना चाहिए ना, क्वेश्चन का अंक डाइस में होता है उसको देखना है आपको। तो इसके अंदर दो का अपोजिट पूछा तो किस, दो पहले तो देखिए दो किसमें है, दो लिखा हुआ है, दो लिखा हुआ है दोस्तों। तो इस अब यहाँ पे दो के बाद में हमारे पास कौन से फेस बचे हुए हैं, ये बचे हुए हैं। देखिए आप दो के बाद कौन से फेस है, एक और चार बचे हुए हैं। तो क्या इनमें कहीं पे एक चार है क्या आपके पास? है, इधर लिखा हुआ है एक चार। तो अब बचा कहाँ कितना है यहाँ पे, छः बचा हुआ है। तो दो का अपोजिट कौन हो गया, दो का अपोजिट यहाँ पे सिक्स हो गए हमारे पास। दो के अपोजिट कौन हो गए दोस्तों, सिक्स हो गए। अब बोलेंगे इसका क्या करेंगे, इसका कोई भी यूज़ नहीं है दोस्तों, क्योंकि जिसमें हमें अपोजिट मिलेगा। अब ये हमारा अगला कंसेप्ट है, जब आपको दो या दो से अधिक डाइस दिए गए हो तो क्या करेंगे। तो अब मैं बताना चाहूँगा आपको कि अगर आपको दो या दो से ज़्यादा डाइस दिए हैं तो आपको क्या करना है। यहाँ पे दो से ज़्यादा डाइस दिए हैं तो दोस्तों आपको उसी को देखना है। किसको देखना है, उसी को देखना है जिसमें हमें कॉमन मिल रहा है। हमारा का कॉमन हमें इसमें मिला है तो हमें इस डाइस का मतलब इससे संबंध रखना है। बाकी कितने भी डाइस हो जिससे हमारा कोई संबंध नहीं है, हमें कोई मिल ही नहीं रहा है तो उससे कोई संबंध नहीं है। कैंसिल करने का मतलब ये नहीं कि गलत हो गया, नहीं, कितने भी डाइस दे दो लेकिन हमें उसी में देखना है जिसमें उसका अपोजिट दिया हुआ है। तो दो का अपोजिट कौन हो गया दोस्तों, छः। तो हमारा आंसर कितना हो गया, सिक्स आंसर आ गया। अच्छा, समझ में आ रहा होगा दोस्तों आपको क्वेश्चन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पढ़िए क्वेश्चन, समझ में आ रहा है क्वेश्चन के बारे में। सी के सामने कौन सा अंक होगा, जरूरी नहीं हर बार नंबर ही आए, हमारे पास अल्फ़ाबेट एल्जेब्रिक नंबर्स हो सकते हैं, डी एफ जी, गोलियां हो सकती है, स्पॉट्स हो सकते हैं, कबूतर हो सकती है, तोते हो सकते हैं, मोर हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। इसलिए पर ज़रूरी है कि इसके अंदर डाइस जब भी कहलाएगा ये, जब इसके ऊपर अंदर इस प्रकार से कुछ फेस के ऊपर लिखा होगा।
सी का अपोजिट पूछा है दोस्तों, सी का अपोजिट क्या है दोस्तों? अब यहाँ पे देखिए, अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए इसको कि हमारे पास ऐसे डाइस को पकड़ेंगे जिसमें सी लिखा हो, ये सी है, लेकिन यहाँ भी सी है, कोई बात नहीं। यहाँ तक आपको पता है कि जैसे ये सी लिखा हुआ है और इसमें डी ई लिखा हुआ है, तो क्या इसमें कहीं पे डी है क्या, डी ई है क्या? नहीं है, तो चलो छोड़ो इसको, ये वाला सी लेते हैं फिर। क्या इसमें ए और बी लिखा हुआ है, तो कहीं पे ए और बी लिखा हुआ है क्या? नहीं है दोस्तों, नहीं है ना, छोड़ो इसको अभी। अब जब हमारे पास कॉमन फेस नहीं है, कोई दो कॉमन फेस नहीं मिल रहे हैं हमें, तो दोस्तों जब कॉमन फेस नहीं मिलते हैं तो वापस कंसेप्ट जो हमने पढ़ा था अभी, कंसेप्ट पे जाएंगे और उसमें देखेंगे कि जब हमारे पास कॉमन फेस नहीं है, जैसे ये ए बी है, कहीं ए बी नहीं है, तो कॉमन फेस नहीं, तो फिर हम क्या लेंगे, कॉमन डिजिट को लेंगे। किसको लेंगे? कॉमन डिजिट को लेके और इसको घड़ी की दिशा में घूमेंगे। कैसे चलेंगे? घड़ी की दिशा में चलेंगे। यहाँ भी हमें घड़ी की दिशा में चलना होगा। तो यहाँ पे C इक्वल टू कितना हो गया, D और E। कैसे चले हम, पहले D क्या आ रहा है, E आ रहा है। इसी प्रकार दूसरे डाइस में देखो C अपोजिट, यहाँ पे B और A लिखेंगे, ये B और A लिखेंगे। अब आप ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखें क्या है हमारा C के लिए B और A, ये B और A आ गया हमारे पास। देखिए दोस्तों, देखो।
यहाँ पे बी और ए लिखेंगे हम दोस्तों। यहाँ पे ए लिखा मैंने। अब देखिए हमें पूछा था उसने सी का अपोजिट क्या है, सी का अपोजिट क्या है, ये पूछा था। सी के सामने कौन सा अंक होगा, तो सी के सामने कौन सा अंक होगा दोस्तों, देख लो यहाँ पे सी के सामने ई, ई कहीं पे है क्या आपका, देखिए डी ई, सी का अपोजिट यहाँ पे कहीं पे सी का अपोजिट दिखाई दे रहा है। अगर अपनों ने थोड़ा सा इसमें कॉमन क्या है, सी का अपोजिट है, पहले सी लिया, अब इसमें तो और सभी का अपोजिट मिल गया आपको। डी का अपोजिट बी है और ई का अपोजिट ए है। आपस में सी, सी का क्या है, सी के बारे में कहीं नहीं, सी का है तो सी का अपोजिट जाता है। इसके अलावा ई को ले सकते थे अपने इसमें, ले सकते थे। हाँ दोस्तों, थोड़ा सा इसमें ई को ले सकते थे, इसको लेने के बजाय ई को लेंगे ज़्यादा बेहतरीन रहेगा क्वेश्चन में। देखिए दोस्तों अभी कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन तो हम सोल्व करते ही आ रहे हैं। अब इसमें सी का निकालना है आपको, देखो ये क्या हुआ है, अभी एक सी ले सकते हैं आप, का अपोजिट है तो उसको लेंगे जिसमें जैसे ये लिया आपने, ई को ले लेते हैं यहाँ पे, बाय the way ई को लिया और घड़ी की दिशा में चलाते हैं इसको ऐसे, तो भी घड़ी की दिशा में चलाते हैं तो ई इक्वल टू कॉमन है, ई ई कॉमन है इसलिए मैंने ई को लिया, किसी को भी उठा के नहीं लेना है दोस्तों। यहाँ पे क्या बचा, सी और डी लिखेंगे, इसके अलावा उधर से चलेंगे तो ई इक्वल एफ और बी लिखेंगे। अब आपको पूछा उसने सी का अपोजिट क्या है, सी का अपोजिट क्या है, इसमें एफ है, ये ऐसे है। ठीक है दोस्तों, अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है, वेल डन, बहुत अच्छी क्लास है तुम्हारी और समझ में भी आएगा हर चीज़ को। अब डाइस आगे अगला कंसेप्ट है, जब दो से दो या दो से अधिक होगा सिचुएशन में हमें क्या करना है। जब दो या दो से अधिक होगा उस सिचुएशन में हमें क्या करना, वो यहाँ पे देखेंगे आप, इस क्वेश्चन है, क्वेश्चन को अच्छे से देखेंगे। तीन के विपरीत फलक पर कौन क्या है, तीन का अपोजिट क्या है, आपको ये देखना है, तीन का अपोजिट क्या है। दोस्तों ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इजी कर सकते हैं, क्योंकि उसको देखेंगे पहले जिसमें तीन लिखा हुआ है, तीन लिखा हुआ है, ये तीन है।
तीन लिखा हुआ है तो इसका अपोजिट देखो, इस वाले तीन को लेंगे हमने, इस वाले तीन को लिया, इसमें कॉमन फेस कितनी लिखी हुई है, छः और एक, या छः और एक कहीं पे लिखी है आपके, ये लिखी हुई है छः और एक, तो तीन का अपोजिट कौन हो गया दोस्तों, चार हो गया। इनके अपोजिट फेस कितनी हो गई, चार, आंसर आ गया आपका। अब कई बार अब बोले इन दोनों का क्या करें सर, दोनों डाइस का क्या करें, तो दोनों डाइस का कुछ भी नहीं करना दोस्तों, तीन लिखा हुआ है, आप चाहे तो इस डाइस को भी ले सकते थे भाई, जिस जिसका क्वेश्चन पूछा है डाइस के अंदर वो अंक होना जरूरी है। जैसे तीन का विपरीत पूछा उन्होंने, तीन का विपरीत क्या है, तीन लिखे हुए है तो ये तीन के विपरीत फलक क्या है, तीन का विपरीत क्या है। तो दोस्तों तीन क्वेश्चन में तीन का पूछा है, इसलिए ऐसे डाइस को लेते हैं जिसके अंदर पहले से लिखा हुआ है। तो ये डाइस लिया हमने जिस तीन लिखा हुआ है, बोला सर इसको ही क्यों लिया, इसको क्यों नहीं लिया, तो दोस्तों हम इसको भी ले सकते थे, इसको भी ले सकते हैं हम तीन का अपोजिट। यहाँ पे देखिए अगर इसको लेंगे तो यहाँ पे ये देखिए आप, यहाँ पे कॉमन क्या है, दो और पाँच, तो यहाँ पे भी दो और पाँच देखो हमें इस वाले डाइस में मिल रहा है दो पाँच, इसका बचा कौन, चार, दो का अपोजिट कौन हो गया, चार, के अंदर भी अपोजिट यहाँ पे सॉरी यहाँ पे लिखा हुआ है तीन का अपोजिट चार हो गया। इस वाले से इसको सोल्व करेंगे तो भी आंसर ये आएगा, और इस वाले को लेंगे इससे सोल्व कर रहे हैं तो भी आंसर यही आएगा। इससे टेंशन करने की जरूरत के अंदर मैंने जो मैच किया, मुझे ये वाला तीन लिया मैंने, तो इसमें छः और एक लिखा हुआ है, तो ये छः और एक यहाँ से लेके मैंने सोल्व करवाया है। ठीक है, आप चाहें तो ये वाले डाइस भी लेके इसको सोल्व करवा सकते हैं। ठीक है, आंसर एक ही आएगा, जो निर्धारित आंसर है वही आंसर आएगा। हमारा आंसर क्या है इसमें, हमारा आंसर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ें दोस्तों, स्क्रीन पे क्वेश्चन है, छह के विपरीत फलक पर कौन सी संख्या होगा। कहने का मतलब उसने पूछा छह का विपरीत फलक कौन सा है, छह का विपरीत फलक कौन सा है, इस छह की पूछा उसने, का विपरीत फलक कौन सा है, का विपरीत फलक कौन सा है, छह का विपरीत फलक देखना है आपको दोस्तों।
तो आंसर घुमा फिरा के कैसे भी करो, एक ही आंसर आ रहा है इसका। वो ये देखो, ये वाला छः ले लेता हूँ मैं, मान लो आप ये वाला छः का विपरीत है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है पाँच और तीन, तो पाँच और तीन कॉमन देखो, और कहीं पे है क्या पाँच और तीन, पाँच और तीन, ये रहा पाँच और इस वाले डाइस में मिल गया इसका। बचा कौन हमारे पास, एक। छः का विपरीत फलक कौन हो गया, छः का विपरीत फलक एक आंसर करा। अब इस ये वाला डाइस इससे मैच करा हमारा, इसलिए अब ऐसा नहीं कि इससे ही क्यों कर रहा है, इससे क्यों, इससे भी हो सकता है दोस्तों, कहीं भी हो सकता है। आपको तो यहाँ पे हमें छः के बारे में पूछा, पाँच और तीन कॉमन है, तो पाँच और तीन को देखना, ये पाँच और तीन वाले डाइस में लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ था पाँच और तीन, ये आंसर हमारे को इस डाइस में। अगर ये नहीं लेके मैं ये ले लेता, ये वाला लेता, इसमें इसमें छः का अपोजिट था तो चार और दो लिखा हुआ है, तो ऐसे डाइस को लेंगे जिसमें चार और दो लिखा हुआ है। ये वाला मिल गया, चार और दो कॉमन है, तो अपने आप ही इसके अंदर एक क्या हो गया, इसका अपोजिट फेस हो गया। आंसर क्या आया, एक आंसर आया इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन आया दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा रंग पीले का अपोजिट है? पीले का अपोजिट रंग बताना है आपको। पीले का अपोजिट रंग, सबसे पहले पीले को पकड़ते हैं, इसमें ये रहा पीला, इसका अपोजिट देखना है आपको। पीले का अपोजिट इसमें लिखा रहा नारंगी, इसका देखो यहाँ पे पीला लिखा हुआ है, इसका अपोजिट देखना है, तो इसकी क्या है यहाँ पे नारंगी नीला, तो इसमें देखना है आपको नारंगी नीला कहीं पे लिखा हुआ है क्या, लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है नारंगी नीला। बचा कौन, बैगनी। बचा कौन हमारे पास, बैगनी। आंसर क्या आ गया इसका, बैगनी आंसर आ गया दोस्तों हमारे पास, बैगनी आंसर आ गया। पीले का पूछा उसने अपोजिट किया है, तो मैंने इसी डाइस को ले लिया, इसमें देख लिया नारंगी नीला, इसमें भी हमारे को नारंगी नीला मिल गया, तो बचा कौन यहाँ पे, बैगनी बचा। पीले का अपोजिट कौन हो गया, बैगनी। प्रकार से नौ क्वेश्चन हो गया दोस्तों हमारे पास। अब आता हमारा नेक्स्ट कंसेप्ट, अगला कंसेप्ट है जो है कंसेप्ट के अंदर ओपन डाइस आया हुआ है, डाइस आया हुआ है, ओपन डाइस आया हुआ है। ओपन डाइस के बारे में बात कर रहे हैं।
ओपन डाइस ये जो दिया हुआ है, जब हम डाइस को खोल देते हैं, पूरा ढक्कन चार फ्लग वाला डाइस होता है, जब हम उसको पूरा ऐसे खोल देते हैं, ऐसे खोल के उसको ओपन कर देते हैं, कोई ऐसे खोल देता है, कोई लंबा खोल देता है उसको, कोई ऐसे खोलता है। इस प्रकार से खोलने के भी अलग अलग तरीके तो, तो अलग अलग ब्रेन में अलग अलग बात होती है, अलग अलग तरीके से खोल, ऐसे खोल, कई प्रकार से खोल सकते हैं इसको। इस प्रकार से खोलने वाला आदमी है, ऐसे भी खोल दिया इसको, ऐसे भी खोल, ये देखिए आप बिल्कुल ऐसे खोल, ये ऐसे भी, कोई बीच में ऐसे भी है, ऐसे भी, ऐसे कर, एक दो चार पाँच ऐसे भी खोल सकता है। इस प्रकार से अलग अलग तरीके से इसको खोल सकते हैं। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ दोस्तों, जब ओपन डाइस आएगा, ओपन डाइस को कैसे सोल्व, तो ओपन डाइस को सोल्व का तरीका होता है कि इसमें जो बाहर वाले फेस होते हैं एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। इसके अलावा ये वाला फेस के अपोजिट है और ये वाला फेस के अपोजिट है। देखो कुछ भी नहीं करना है आपको, जो दिखाई दे रहे हैं उस फेस को आपको कैसे लिखना है, मैंने इसको एरो किया है। कभी भी ये वाला इसके अपोजिट नहीं हो सकता है। एक नंबर कभी भी इस दो नंबर का अपोजिट हो सकता, दो नंबर तीन नंबर का अपोजिट नहीं हो सकता और तीन नंबर चार नंबर का अपोजिट कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि ये तो सभी एक दूसरे के पड़ोसी है। पड़ोसी कभी अपोजिट नहीं होते हैं, लेकिन एक नंबर तीन नंबर का अपोजिट हो सकता है। पड़ोसी तो ये है दो नंबर, लेकिन तीन नंबर तो क्या है, अपोजिट है। दो नंबर का अपोजिट कौन हो गया, चार नंबर लिख सकते हैं हम। एक नंबर का अपोजिट है तीन नंबर, दो नंबर का अपोजिट क्या चार नंबर, और बाहर वाले हमेशा एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। ये पांच नंबर है, तो पांच नंबर हो गया अपोजिट छः नंबर के। जैसे उसने दिए गया है, यदि इसे मोड़कर पासे के रूप में परिवर्तन किया जाए तो कौन सा पासा बन सकता है। तो हमें ये देखना है कि इसमें से कौन सा पासा बन सकता है। तो ऐसा देखो कि या तो ये एक दो तीन फेस हमें दिखाई दे रही होगी या तीन चार छः हमें दिखाई दे रही होगी। तो इसके अंदर दोस्तों अब।
देखो आप क्या दिखाई दे रहा है इसमें, कहीं पे स्क्रीन पे दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ पे कुछ ऐसा आया हुआ है दोस्तों इसमें। तो छः है हमारे पास, चार भी हमारे पास दिखाई दे रहा है, और ये वाला तो नहीं है हमारे पास इसका। चार, छः और तीन आ रहा है यहाँ पे, जो तीन हमारे पास है नहीं इधर। अच्छा एक बात और है, अगर आपके पास में चार की जगह दो आ रहा तो भी चलेगा, क्योंकि ये इसका अपोजिट है, इसकी जगह इसको रख सकते हैं ऐसे। फिर छः आ रहा है, छः की जगह पाँच ले सकते, दो ले सकते। ये कभी एक दूसरे के अपोजिट है, ये पड़ोसी है, छः और पाँच पड़ोसी है, पर यहाँ पे अपोजिट है, वहाँ पड़ोसी है, चलेगा। ये वाला ऑप्शन सही है इसका। दो भी है, एक भी है, दिखाई नहीं दे रहा दोस्तों, दो है। जो भी डाइस बनेगा ये के अंदर ये अंक लिखे रहेंगे, के अंदर ये नहीं आ पा रहा है, दिखाई नहीं दे रहा है इसमें क्या लिखा हुआ है इसको। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर आपको समझ में आया कि नहीं आया? इस प्रकार से करना है इसको, इसका अपोजिट ये है, इसका अपोजिट ये है, इसका अपोजिट ये है। अगर आपने छः को पहले लिखा और पाँच को बाद में लिखा तो भी कोई टेंशन नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है दोस्तों। इस प्रकार से मेरी जो क्लासेस है बहुत ही मैंने इम्पोर्टेंट, बहुत अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन किया है। और दोस्तों आज की क्लास में यही समाप्त करता हूँ, कल इसी समय इसी जगह मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू दोस्तों। और अगर आपने नहीं बताया है आपके दोस्तों, अपने दोस्तों को बताइए, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिए और मुझे कमेंट कीजिए ताकि मैं और अच्छा बता सकूं आपको। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू दोस्तों।